Bihar में एक तरफ जहां कोरोना तेजी से पांव पसार रहा है, वहीं Bihar में अब बर्ड फ्लू की आशंका भी शुरू हो गई है। कई पक्षी जो है अचानक से अब नीचे गिरने लगे हैं और मरने लगे। ये तस्वीर है Bihar के वाटर बोर्ड कार्यालय की, जहां जो कई पक्षी हैं वो अचानक से नीचे गिरने लगे और कर्मचारी उसको लेकर अब दहशत में है। हम दिखाते हैं आपको तस्वीरें किस तरीके से जो पक्षी हैं वो अचानक से, जो कौवे हैं वो अचानक से जो है वो जमीन पर गिरकर छटपटाने लगते हैं और उसके बाद कुछ ही देर में उनकी मृत्यु मृत्यु भी हो जाती है। देखिए किस तरीके से जो ये कौवा है वो अचानक से पेड़ से नीचे गिर गया है और उसके बाद अभी छटपटाहट की हालत में है, छटपटा रहा है। और जैसा कि कर्मचारी बताते हैं कि कुछ ही देर में जो है वो जो पक्षी हैं जो नीचे गिरते हैं उनकी मृत्यु तक हो जाती है। जो प, जो कर्मचारी है हम उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे। हालांकि फिलहाल हम अभी आपको एक और तस्वीर दिखा देते हैं कि किस तरीके से एक जो कौवा है वो जमीन पे नीचे पड़ा हुआ है। कर्मचारी ने बताया कि जस्ट तुरंत ही वो अभी गिरा है और देखिए किस तरीके से अभी जो उसकी जान है वो अटकी पड़ी है, हलक में उसकी जान है। हालांकि देखिए वो उड़ने की कोशिश कर रहा है, भागने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो उड़ नहीं पा रहा है, किसी वजह से वो घायल अवस्था में पड़ा हुआ है। और ऐसे लगभग दस पक्षी जो है वो इस तरीके से घायल अवस्था में पड़े हैं। हम और भी तस्वीरें आपको दिखाएंगे, हमारे सहयोगी से कहेंगे और भी जो घायल पक्षी हैं उनकी तस्वीरें आप दिखाएं किस तरीके से जो Bihar में कोरोना के साथ साथ BirdFlu का भी प्रवेश शुरू हो गया है, क्योंकि जिस तरीके से कोरोना पांव पसारा है वही बढ़ती ठंड की भी आशंका जताई जा रही है कि बढ़ती ठंड की वजह से जो और भी पक्षी हैं, कर्मचारियों का कहना है कि कुछ और पक्षी हैं जो घायल अवस्था में पड़े हुए हैं और कुछ मृत भी हो गए हैं। जो कर्मचारी हैं जो हमें साथ लेकर जा रहे हैं उनसे ही भी बात करेंगे और क्या क्या कुछ हुआ है।
यहाँ इससे पहले भी हुआ है कि कौवा मतलब कि ऊपर से गिर के तरफ तरफ के मरा है।
देखिए किस तरीके से जो एक और है कौवा, उसकी मृत्यु हो चुकी है और अचानक से जो कर्मचारी कहते हैं कि पहले भी ऐसा मामला सामने आया है और अब फिर एक बार बर्ड फ्लू की दस्तक शुरू हो गई और बढ़ते ठंड के बीच भी ऐसे मामले सामने आते रहते हैं।
ये भी है।
तो बढ़ते ठंड की भी आशंका जताई जा रही है कि बढ़ते ठंड की वजह से पक्षी जो है वो अब धीरे धीरे गिरने लगे हैं। लगातार जो है कोरोना तो पांव पसार ही रहा है, कोरोना से से तो लोग दुखी है ही, संक्रमित लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं और अब इसी बीच बर्ड फ्लू की भी आशंका है और बढ़ते ठंड की वजह से भी कई पक्षियों की मौत हो रही। देखिए किस तरीके से जो कौवा है, एक, एक और कौवा और लगातार जो कई सारे ऐसे जो कई सारे जो पक्षी हैं वो लगातार उनकी जो संख्या है वो बढ़ती ही जा रही है। पक्षियों के मरने की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। हम लगातार आपको जो तस्वीर हम दिखा रहे हैं किस तरीके से ये जो कौवा है ये घायल अवस्था में फिलहाल यहाँ पे है और ये जल बोर्ड कार्यालय है जहाँ पे कई सारे जो पक्षी हैं वो इस तरीके से घायल अवस्था में और कई पक्षियों की मृत्यु तक हो गई है। जो जल बोर्ड के कर्मचारी हैं उन्हीं से बात करें, क्या कुछ हुआ है? अचानक से पक्षी गिर रहे हैं, मर रहे हैं।
ये तो पहले भी हुआ था, जांच टीम आई थी तो उस समय का रिपोर्ट वो मतलब कि दिया गया था कि स्वाइन फ्लू का। अभी फ़िलहाल तो अभी कोई जांच रिपोर्ट के लिए अभी कोई सैंपल लेने नहीं आया है, ठीक है, उसके बाद ही पुष्टि हो पाएगी कि क्या है क्या नहीं। अभी फ़िलहाल कुछ नहीं कहा।
विभाग को आपने इन्फॉर्म किया है? वन विभाग की टीम को बताया है?
अभी तो फ़िलहाल ये कांड अभी तो हम लोग देख ही रहे हैं, जस्ट 10 से 15 मिनट हुआ होगा, अभी तो किसी को कॉल नहीं किया गया है, फिर भी अपने पदाधिकारी को हम जानकारी देते हैं और उसके बाद उनसे
10 से 15 मिनट में ही इतने पक्षियों की मृत्यु हो गई।
जी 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 जी।
आपने सुना, 10 से 15 मिनट में ही इतने सारे पक्षियों की जो है वो मृत्यु हो गई है। और उन्होंने बताया, कर्मचारी ने बताया कि पहले भी ऐसे मामले होते आए हैं और पहले की रिपोर्ट में आया था कि स्वाइन फ्लू की आशंका है, लेकिन अभी तक फिलहाल जो है वो जांच जांच के लिए टीम नहीं आई। हालांकि कर्मचारियों ने अपने वरीय जो पदाधिकारी हैं उनको फिलहाल एहतियातन सूचना दे दी है। और ये देखिए किस तरीके से जो कौवे हैं लगातार उनकी जो मृत्यु हो रही है, उनकी संख्या में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। जो मृतक हैं, जो कौवे मर रहे हैं, उनकी संख्या में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। कई सारे जो कौवे हैं वो मर रहे हैं और जिसको लेकर कर्मचारी ने बताया कि पहले की जांच टीम ने स्वाइन फ्लू की आशंका जताई है। ये कार्यपालक पदाधिकारी का कार्यालय है, हम उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे कि जो कार्यपालक पदाधिकारी हैं उनसे हम बात करने की कोशिश करेंगे कि क्या कुछ मामला है, क्योंकि उन्हीं के कार्यालय में जो है ये इतने सारे पक्षी जो है वो मर रहे हैं और उसको लेकर वो क्या कुछ एक्शन लेंगे, हम उनसे भी बात करें। हालांकि वो फिलहाल अपने कार्यालय में मौजूद नहीं है, लेकिन जो कर्मचारी हैं उन्हीं से हम उनसे भी हम बात करेंगे कि क्या कुछ परेशानियां हैं उनकी, क्योंकि लगातार जो है कर्मचारी बढ़ते पक्षियों की मृतक की संख्या से भय में है। क्या कुछ लग रहा है, इत, इतने लगातार जो है पक्षी मर रहे हैं, दहशत का माहौल बन रहा है क्या?
लीजिए अजीत भैया से बात कीजिए। अभी तो देख तो पाए हैं, लेकिन इसके जानकारी अजीत भैया देंगे।
कितने पक्षी मरे हैं अभी तक?
ये तो दो देखे हैं पीछे में।
एक तरफ कोरोना बढ़ रहा है, एक तरफ लगातार जो है पक्षी मर रहे हैं, डर है क्या मन में?
डर तो बहुत सारा मन में है, कहे नहीं डर है।
पहले भी ऐसा कुछ हुआ है
इससे पहले भी कोरोना में पक्षी मरे थे यहाँ पे।
तो जांच की टीम आई थी, क्या बताया उन्होंने?
हाँ आए थे उस समय भी। उस समय इसका जानकारी सर को बताया था उस समय।
उनके
बताइए क्या, कैसे क्या हुआ?
सर बाथरूम गया उधर साइड में, बाथरूम कर रहा है तो उसी के बीच कौवा ऊपर से गिर गया देह पर से।
अचानक से?
अचानक से छटपटाने लगा। देह पे तो शरीर पे तो एक ही पंछी गिरा, कौवा गिरा। करीब लगता है दस बारह गो से ऊपर ही है जलापूर्ति अंचल में। जी सर।
वरीय अधिकारी को सूचित किया?
डर तो लग रहा है सर। अभी मालूम हो रहा है कि ऑफिस के स्टाफ को भी एक दो को कोरोना हो कल गया अभी जस्ट, जिसमें सी ए बिल है, ए बी बिल है।
तो वरीय अधिकारी को सूचित किया है आपने?
नहीं सर, बड़े पदाधिकारी तो अभी थोड़ा सा बाहर गए हैं, आते हैं तो फिर हम लोग सूचना देते हैं।
तो ये थे कर्मचारी जिनके कंधे पे ही वो जो मृतक पक्षी है वो नीचे गिरा। वो उनका कहना है कि हम गए थे बाथरूम, लेकिन अचानक से जो है ये पक्षी जो है वो अचानक से उनके कंधे पे गिर गया और इस वजह से <coughs> उनके मन में दहशत का माहौल है। और लगातार जो है कोरोना जहां एक और अपना पांव पसार रहा है और इस जो कार्यालय है यहाँ के भी जो कुछ कर्मचारी हैं वो भी कोरोना संक्रमित हो गए हैं और उसी बीच पक्षियों के मरने से लोगों के मन में दहशत काफ़ी ज़्यादा है। और 10 से 12 की संख्या में जो पक्षी हैं वो इस कार्यालय में मरे हुए हैं और कुछ जो है वो घायल अवस्था में है। लेकिन कर्मचारी का कहना है कि जो पक्षी तुरंत गिरता है वो 10 से 15 मिनट तक छटपटाहट के बाद उस पक्षी की मौत हो जाती है, जिससे हम डर के साए में हैं। हालांकि अभी फिलहाल सरकार की गाइडलाइन के अनुसार 50% उपस्थिति जो है वो कार्यालय में देनी है और इसी 50% उपस्थिति के बीच ये जो कर्मचारी है वो कार्यालय आए हैं और वरीय अधिकारी को भी ये जल्द ही सूचना देंगे। हालांकि वन विभाग की टीम को अभी सूचना नहीं दी गई है जो कर्मचारी है उनके द्वारा, लेकिन उनका कहना है कि पहले भी ऐसी मा-, ऐसे मामले सामने आए हैं और जब पहले ऐसे मामले आते थे तो जो जांच विभाग की टीम है उन्होंने कहा था कि स्वाइन फ्लू की आशंका है, स्वाइन फ्लू की वजह से ऐसे होते हैं। तो एक बार फिर ये लग रहा है कि स्वाइन फ्लू की दस्तक Bihar में कोरोना के साथ साथ स्वाइन फ्लू की दस्तक Bihar में शुरुआत हो गई है। स्वाइन फ्लू ने भी दस्तक देनी शुरू कर दी है। तो जहां एक और कोरोना से बचाव के लिए सरकार ने कहा है कि आप मीट मछली खाएं, अपनी इम्यूनिटी बढ़ाएं, लेकिन उसी बीच पक्षियों में इस तरह की बीमारी से लोग और भी दहशत में हैं। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहें द HD NEWS के साथ और देखते रहें the HD news.
Bunty jewellers and brothers, Anisabad opposite Lal Mandir के तरफ से मैरी क्रिसमस और नए साल की बधाई। और नए साल में हमारे यहाँ हर एक खरीद पे कुछ न कुछ उपहार आप निश्चित पाएँ। Please come.
हैप्पी क्रिसमस, नव वर्ष का शुभकामना देता हूँ। बालवाड़ी केंद्र द्वारा गरीब बच्चा महादलित टोला में शिक्षा मुफ्त देने का काम करता हूँ। स्कूलों से जो वंचित बच्चे हैं, जो स्कूल से नहीं जुड़ा है, उनको बालवाड़ी केंद्र खोल करके उनको सिखाने का काम करते हैं। और हमारी जहाँ तक बालवाड़ी देशवासियों के लिए बहुत बहुत शुभकामना है, जो बालवाड़ी केंद्र में लोगों ने मदद पहुँचाने का काम कर रहे हैं और हम समाज के बीच में जा करके शिक्षा के प्रति उजागर काम कर रहे हैं।